Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, जैसा कि आज जो आपका SSC MTS का 10 मई के सेकंड शिफ्ट का एग्ज़ाम हो गया है दोस्तों, जिसका जो है मैं आपको बिल्कुल 100% एक्यूरेट आंसर के साथ जो है इस वीडियो में बताऊंगा। तो देख लेते हैं कि किस प्रकार के जो है आज आपके 10 मई के सेकंड शिफ्ट के एग्ज़ाम में जो है प्रश्न पूछे गए हैं। उससे पहले एक बात और दोस्तों कि जिन्होंने भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो SSC MTS exam से रिलेटेड पल पल की अपडेट के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो जरूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो आपका पहला क्वेश्चन आया था कि हर साल मार्च के महीने में चापचर कूट त्यौहार जो है ये किस राज्य में मनाया जाता है। तो देखिए ये जो आपका चापचर कूट त्यौहार है ना, ये आपका मिजोरम राज्य में मनाया जाता है, जो कि प्रत्येक वर्ष मार्च के महीने में मनाया जाता है। तो मिजोरम आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि ये जो आपका एंथुरियम फेस्टिवल और पालकुट जो त्यौहार है ना, ये आपका मिजोरम राज्य का त्यौहार है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि इनमें से किस संगीतकार को जो है दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, जहाँ पे ऑप्शन में आपका अरिजीत सिंह, नेहा कक्कड़ और आशा भोसले जो वो दिया गया था। तो देखिए दादा साहेब फाल्के पुरस्कार की बात कर ले तो ये आपका फिल्म के क्षेत्र में यानी सिनेमा के क्षेत्र में दिया जाता है और ये आपका भारत का सर्वोच्च पुरस्कार है। इसके अलावा दादा साहेब फाल्के पुरस्कार की जो शुरुआत है ये आपका 1969 में हुआ था और इस पुरस्कार पाने वाले को जो पहले प्राप्त करता थे ये आपके देविका रानी रोरिका थी। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा बात कर ले दादा साहेब फाल्के पुरस्कार में जो है कितने रुपए की जो है नगद राशि दी जाती है। तो देखिए दादा साहेब फाल्के पुरस्कार में जो है एक आपका स्वर्ण कमल यानी गोल्डन लोटस पदक दिया जाता है और एक आपका शॉल जो है वो दिया जाता है। और रुपए की बात कर ले तो इसमें जो आपका 10 लाख रुपए जो है वो नगद राशि दी जाती है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। वहीं अगर क्वेश्चन की बात कर ले तो देखिए संगीत के क्षेत्र में बत्तीसवां जो आपका दादा साहेब फाल्के पुरस्कार है ना, ये आशा भोसले को 2000 ईस्वी में दिया गया था। तो आशा भोसले आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि द इनहेरिटेंस ऑफ लॉस पुस्तक के लेखक कौन है। तो देखिए इस पुस्तक के जो लेखक है ना, ये आपके किरण देसाई हैं। तो किरण देसाई आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और देखिए ये जो आपका द इनहेरिटेंस ऑफ लॉस है ना, ये किरण देसाई का दूसरा उपन्यास है और इस उपन्यास के लिए जो है किरण देसाई को 2006 में बुकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि श्रीमंत शंकर देव ने किस शास्त्रीय नृत्य को जो है पुनः जागृत किया था। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि श्रीमंत शंकर देव के द्वारा सत्रिया नृत्य शैली को जो है 15वीं शताब्दी में प्रस्तुत किया गया था, यानी पुनः जागृत किया गया था।
तो सत्रिया नृत्य आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा सत्रिया नृत्य की बात कर ले तो ये आपका भारत के आठ शास्त्रीय नृत्य के रूप में, में से एक है और ये जो आपका असम राज्य का जो है एक शास्त्रीय नृत्य है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि सत्रिया नृत्य को जो है संगीत नाटक अकादमी के द्वारा 2000 ईस्वी में जो है इसे शास्त्रीय नृत्य का जो दर्जा है वो प्रदान किया गया था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि प्रमुख शास्त्रीय नृत्य से जो है आपके जो आठ शास्त्रीय नृत्य होते हैं ना, उनके कलाकार से जो आपके लगातार प्रश्न पूछे जा रहे हैं, जैसे कि भरतनाट्यम, ये जो है किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है, तो ये आपका तमिलनाडु राज्य का शास्त्रीय नृत्य है। और इसमें अगर प्रमुख कलाकार की बात कर लें तो ई कृष्णा अय्यर, रुक्मणी देवी अरुंडेल, यामिनी कृष्णमूर्ति, लक्ष्मी विश्वनाथन, पद्म सुब्रमण्यम, मृणालिनी साराभाई, मल्लिका साराभाई, इन सभी का जो संबंध है ना ये आपका भरतनाट्यम नृत्य से है। कुचिपुड़ी जो है ये आपका आंध्र प्रदेश राज्य का एक शास्त्रीय नृत्य है और इनमें जो प्रमुख कलाकार की बात कर लें तो देखिए बाला सरस्वती, रागिनी देवी, राधा रेड्डी और राजा रेड्डी, यामिनी कृष्णमूर्ति, इंद्रावती रहमान, इन सभी का जो संबंध है ना ये आपका कुचिपुड़ी नृत्य से है। अब देखिए बच्चे जो है यहाँ पर कंफ्यूज हो जाते हैं यामिनी कृष्णमूर्ति को लेकर। आपने बताया सर कि यामिनी कृष्णमूर्ति भरतनाट्यम नृत्य से संबंधित है और फिर आप बता रहे कुचिपुड़ी नृत्य से संबंधित है। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि यामिनी कृष्णमूर्ति है ना ये आपका भरतनाट्यम नृत्य से भी संबंधित है और कुचिपुड़ी नृत्य से भी संबंधित है। तो आपके ऑप्शन में या तो दोनों पेयर में दिया रहेगा या फिर दोनों में से कोई एक दिया रहेगा, तो आप ये ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा कथकली की बात कर ले तो ये आपका केरल राज्य का लोक नृत्य, सॉरी शास्त्रीय नृत्य है और इसमें प्रमुख कलाकार की बात कर ले तो वी एन मेनन, गुरु कुंच कुलुप, गोपीनाथ, कोटिकलम शिवरामन, रीता गांगुली, इन सभी का जो संबंध है ना ये आपका कथकली नृत्य से है। इसके अलावा अगर ओडिसी नृत्य की बात कर ले तो देखिए ओडिसी जो है ये आपका उड़ीसा का शास्त्रीय नृत्य है और इनमें प्रमुख कलाकार की बात कर ले तो इंद्रानी रहमान, चार्ल्स फ्रेबिक, गुरु पंकज, चरणदास, केलूचरण महापात्र, सोनल मानसिंह, सेरोन लावेन, इसके अलावा मार्लो बारवी, इन सभी का जो संबंध है ना ये आपका ओडिसी नृत्य से है। मणिपुर जो है ये आपका मणिपुर का एक शास्त्रीय नृत्य है जिसमें आपके राजा भाग चंद्र, रविन्द्रनाथ टैगोर, इसके अलावा नैना, सुवर्णा, रंजना और दर्शना, ये जो चार बहनें हैं ना ये भी आपका मणिपुरी नृत्य से संबंधित है। इसके अलावा गुरु बिपिन सिंह भी जो है आपके मणिपुरी नृत्य से संबंधित है। कथक की बात कर ले तो ये आपका उत्तर प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है और इसमें प्रमुख कलाकार लेडी लीला सोखी, इसके अलावा बिरजू महाराज, लच्छू महाराज, सितारा देवी, दमयंती जोशी, इन सभी का जो संबंध है ये आपका कथक नृत्य से है। मोहिनी अट्टम की बात कर ले तो ये आपका केरल का शास्त्रीय नृत्य है जिसमें आपके वी एन मेनन, कल्याणी अम्मा, सुनंद्रा सॉरी सुनंदा नायर, कलामंडलम छमवती, माधुरी अम्मा और जयप्रभा मेनन, इन सभी का जो संबंध है ना ये आपका मोहिनीअट्टम शास्त्रीय नृत्य से है। तो ये सारे फैक्ट जो आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि मौलिक अधिकार ये जो है किस अनुच्छेद में वर्णित है। तो देखिए मौलिक अधिकार की बात कर ले तो ये आपका संविधान के भाग थ्री और अनुच्छेद 12 से 35 तक जो है वर्णित है। तो अनुच्छेद 12 से 35 आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि संविधान के भाग थ्री को जो है भारत का मैग्ना कार्टा की संज्ञा जो है वो दिया गया है। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि नीरज चोपड़ा ने टोक्यो ओलंपिक 2020 में जो है कितने मीटर भाला फेंक कर जो वो स्वर्ण पदक यानी गोल्ड मेडल जो वो जीता था। तो देखिए नीरज चोपड़ा के द्वारा टोक्यो ओलंपिक 2020 में जो है 87.58 मीटर भाला फेंक कर जो है ये गोल्ड मेडल जीता गया था। तो 87.58 मीटर आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि 2022 का जो विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप हुआ था ना, इसमें जो है नीरज चोपड़ा के द्वारा रजत पदक यानी सिल्वर मेडल जो है वो जीता गया है। और इन्होंने जो कितने मीटर भाला फेंक कर जो है रजत पदक जीता था, तो ये 88.13 मीटर भाला फेंक कर जो है ये रजत पदक जीते थे। इसके अलावा 2022 का जो विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप हुआ था ये आपका यूएसए देश में आयोजित किया गया था। इसके अलावा बात कर ले कि इन्हें जो है विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप में पदक जीतने वाले जो है ये दूसरे भारतीय जो है वो बन गए हैं। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा नीरज चोपड़ा ये जो है किस राज्य से संबंधित है, तो ये आपके हरियाणा राज्य के पानीपत जिले से संबंधित है। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि which agency conduct doping test at the national level, यानी राष्ट्रीय स्तर पर जो है कौन सी एजेंसी खिलाड़ियों में जो है डोपिंग टेस्ट करती है या फिर नियंत्रित करती है। तो देखिए राष्ट्रीय स्तर पर ये जो आपका नाडा है ना, जिसका full form national anti doping agency होता है, और इसकी स्थापना 24 नवंबर 2005 को किया गया था। और इसी एजेंसी के द्वारा आपका जो है राष्ट्रीय स्तर पर खिलाड़ियों में डोपिंग टेस्ट जो है वो किया जाता है। तो नाडा आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा बात कर ले विश्व स्तर पर अगर पूछा जाए तो देखिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो है ये आपका वाडा के द्वारा जो है ये आपका नियंत्रित किया जाता है। और वाडा का स्थापना ये जो है कब हुआ था, तो ये आपका 1999 में हुआ था। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि कथकली ये जो है किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है। तो देखिए कथकली जो है ये आपका केरल राज्य का शास्त्रीय नृत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि पृथ्वी पर दिन और रात की जो अवधि है ना लगभग बराबर ये जो है कहाँ पर होता है। तो देखिए पृथ्वी पर दिन और रात की जो अवधि है ना ये आपका इक्वेटर पर जो है बराबर होता है, यानी भूमध्य रेखा पर बराबर होता है। तो भूमध्य रेखा आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि भारत में किस क्षेत्र में जो है स्थानांतरण खेती को झूम कृषि यानी स्लैश एंड बर्न फार्मिंग जो है कहा जाता है। तो देखिए झूम कृषि जो है ये आपका भारत में मुख्य रूप से जो है उत्तर पूर्वी क्षेत्र को कहा जाता है। और उत्तर पूर्वी क्षेत्र में जो आपका असम, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड ये सब राज्य आ जाते हैं। तो आपके ऑप्शन में जो है असम दिया गया था, तो असम आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा।
इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि स्थानांतरण खेती को जो है अलग अलग जगहों पर अलग अलग नामों से जाना जाता है, जहां से आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं। जैसे कि मध्य प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र में जो है इसे वेवर और दहियार के नाम से जाना जाता है। वहीं अगर बात कर ले मध्य प्रदेश के बस्तर जिला में जो है इसे दीपा के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा भारत के दक्षिणी राज्य में जो है इसे जरा और एरका के नाम से जाना जाता है। दक्षिणी पूर्वी राजस्थान में जो है इसे बत्रा के नाम से जाना जाता है। आंध्र प्रदेश में जो है इसे पोडू के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा आपका जो है उड़ीसा में कमन, विंगा और धावी के नाम से जाना जाता है। तो ये सारे फैक्ट जो आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि मीराबाई चानू का संबंध ये जो है किस खेल से है? तो देखिए मीराबाई चानू का जो संबंध है ना ये आपका वेट लिफ्टिंग यानी भारोत्तोलन से है। तो भारोत्तोलन आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा बात कर ले मीराबाई चानू का संबंध किस राज्य से है, तो ये आपका मणिपुर राज्य से है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि जो आपका टोक्यो ओलंपिक 2020 हुआ था ना, उसमें मीराबाई चानू ने जो है उनचास किग्रा भार वर्ग में जो है ये रजत पदक यानी सिल्वर मेडल जीती थी। और इसके अलावा जो आपका 2022 में जो आपका कॉमनवेल्थ गेम्स यानी राष्ट्रमंडल खेल हुआ था बर्मिंघम में, उसमें जो है मीराबाई चानू ने जो है भारत के तरफ से जो है पहला स्वर्ण पदक जीती थी। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि चोल काल में ब्राह्मणों को दान दी जाने वाली भूमि जो है ये क्या कहलाती थी? तो देखिए चोल काल में जो ब्राह्मणों को जो आपका भूमि दान दिया जाता था ना, इसे जो है ब्रह्मदेय कहा जाता था। तो ब्रह्मदेय आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि गैर ब्राह्मण किसान मालिकों को जो चोल काल में जो आपका भूमि दिया जाता था उसे जो है वेलन वगई कहा जाता था। इसके अलावा एक स्कूल के लिए जो है रख रखाव के लिए जो भूमि दिया जाता था ना चोल काल में, उसे जो है साला भोग कहा जाता था। इसके अलावा मंदिरों को उपहार में दी गई भूमि को जो है ये आपका देवदाना या फिर तिरुना मधुकनी कहा जाता था। इसके अलावा बात कर ले जैन संस्थाओं को दान की गई भूमि को जो है क्या कहा जाता था, तो ये आपका पल्ली छंदम कहा जाता था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि which freedom fighter was founder of Fergusson College in Pune 1885, यानी स्वतंत्रता सेनानी ने जो है जो पुणे में 1885 में जो है फर्ग्यूसन कॉलेज के स्थापना ये जो है किसके द्वारा किया गया था? तो देखिए बाल गंगाधर तिलक एक ऐसे स्वतंत्रता सेनानी थे जिन्होंने पुणे में जो है 1885 में फर्ग्यूसन कॉलेज की जो स्थापना वो किए थे। तो बाल गंगाधर तिलक आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि लेंस की क्षमता ये जो है किस इकाई में मापी जाती है? तो देखिए लेंस की जो क्षमता होता है ना ये आपका डायोप्टर सॉरी डायोप्टर इकाई से मापा जाता है। तो डायोप्टर आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा एग्जाम में आपसे पूछा जाता है किस लेंस में लेंस की क्षमता जो है धनात्मक यानी पॉजिटिव होता है? तो देखिए उत्तल लेंस की जो क्षमता होती है ना वो आपका धनात्मक होता है। इसके अलावा अवतल लेंस की जो क्षमता होता है ना वो आपका ऋणात्मक यानी निगेटिव होता है। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि स्टैंड अप इंडिया स्कीम ये जो है किससे संबंधित है? तो देखिए मैं आपको बता दूं कि स्टैंड अप इंडिया स्कीम के तहत अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग और महिला कारोबारियों को जो है इस योजना के तहत 10 लाख रुपए से लेकर 1 करोड़ रुपए तक का जो है वो लोन दिया जाता है। तो आपके ऑप्शन में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति महिलाएं दिया गया था, तो ये आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा बात कर ले स्टैंड अप इंडिया स्कीम का शुरुआत कब हुआ था, तो ये आपका 5 अप्रैल 2016 में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि census 2021 will for the first time collect data on, यानी जनगणना 2021 जो आपका होना था, जो कि कोविड नाइन्टीन के वजह से जो है नहीं हो पाया था, जो कि आपका 2023 के अंतिम में जो आपका करवाया जाएगा। इसमें जो है पहली बार जो है किस जाति पर डेटा जो है वो एकत्रित करने की बात जो है वो की गई थी। तो देखिए जो आपका 2021 में जनगणना होने वाला था उसमें पहली बार जो है ओबीसी यानी अदर बैकवर्ड कास्ट पर जो है वो डेटा एकत्र कर किया जाता, तो ओबीसी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि नेक्स्ट नाबार्ड का जो है मुख्यालय पूछा गया था। तो देखिए नाबार्ड का जो फुल फॉर्म होता है ना ये आपका national bank for agriculture and rural development होता है और इसका जो मुख्यालय है ना ये आपका बम्बई में स्थित है, तो मुंबई आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। बात कर ले नाबार्ड का जो है स्थापना कब हुआ था, तो देखिए नाबार्ड की जो स्थापना है ना ये 12 जुलाई अठारह सौ बिरासी को किया गया था और इसके वर्तमान में अध्यक्ष कौन है, तो ये आपके श्री साजी के बी है, तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि राज्य में मंत्री परिषद में मुख्यमंत्री सहित मंत्रियों को कुल संख्या का जो है राज्य की विधानसभा के सदस्यों का कुल संख्या के कितने प्रतिशत से जो है अधिक नहीं होना चाहिए। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि राज्य में मंत्री परिषद में जो है मुख्यमंत्री सहित मंत्रियों की कुल संख्या जो है राज्य के विधानसभा के सदस्यों का जो है कुल संख्या का 15% से अधिक जो है वो नहीं होना चाहिए, तो 15% आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता था कि भारत में सबसे अधिक वर्षा जो है ये किस स्थान पर होती है। तो देखिए भारत में जो सबसे अधिक वर्षा है ना ये आपका मासिन राम में होता है, जहाँ पर विश्व में सबसे ज़्यादा जो है औसत बारिश होता है, तो मासिन राम आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और देखिए ये जो आपका मासिन राम है ना ये आपका मेघालय राज्य में स्थित है। इसके अलावा बात कर ले दूसरा सबसे ज़्यादा बारिश ये जो है किस स्थान पर होता है, तो ये आपका चेरापूंजी में होता है, तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि दांतों की कैविटी को बचाने के लिए जो है टूथपेस्ट में किस केमिकल का जो है प्रयोग किया जाता है। तो देखिए दांतों को कैविटी से बचाने के लिए जो है टूथपेस्ट में फ्लोराइड नामक केमिकल का जो है प्रयोग किया जाता है। तो फ्लोराइड आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता कि संथाल जनजाति जो कि भारतीय आदिवासी समूह है, ये जो है किस क्षेत्र से संबंध रखते हैं? तो देखिए संथाल जनजाति की बात कर ले तो ये आपका मुंडी मुंडा जाति समूह का जो है एक प्रमुख जनजाति है और ये जो आपका संथाल जनजाति है ये आपका पूर्वी क्षेत्र से संबंध रखते हैं और पूर्वी क्षेत्र में जो आपका झारखंड, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, बिहार और असम राज्य आ जाते हैं। तो पूर्वी क्षेत्र आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि बौद्ध धर्म से संबंधित टर्म कौन सा है, जहाँ पे ऑप्शन में आपका स्तूप दिया गया था। तो देखिए ये जो आपका स्तूप है ना, ये आपका बौद्ध धर्म से संबंधित है। इसके अलावा एग्जाम में पूछा जाता है कि बौद्ध धर्म में कितने प्रकार के जो है स्तूपों का निर्माण हुआ है। तो देखिए बौद्ध धर्म में जो आपका पांच तरह के स्तूपों का जो है वो निर्माण हुआ है और वो पांच स्तूप कौन कौन से हैं? तो शारीरिक, परिभोगिका स्तूप, उद्देशिका स्तूप, प्रतीकात्मक स्तूप और मनौती स्तूप। ये जो आपके पांच तरह के स्तूपों का जो है बौद्ध धर्म में निर्माण हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के चरमपंथी नेता कौन थे? तो देखिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के चरमपंथी यानी जो आपका गरम दल के जो प्रमुख नेता थे ना, ये आपके बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय, बिपिन चंद्र पाल, चिदम्बरम पिल्लई, सीवी राघवाचार्य, अश्विनी कुमार दत्ता, टी प्रकाशम, ये सब जो आपके गर्म दल के जो है वो प्रमुख नेता थे। तो आपके ऑप्शन में जो है बाल गंगाधर तिलक दिया गया था, तो बाल गंगाधर तिलक आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा प्रमुख उदारवादी नेता यानी नरमपंथी के नेता की बात कर ले तो देखिए प्रमुख जो नरमपंथी के नेता थे ये आपके गोपाल कृष्ण गोखले, आनंद मोहन बोस, आर सी दत्त, रहित रहीमतुल्ला, एन सियानी, के टी तेलंगई, दादाभाई नौरोजी, ए ओ ह्यूम और बदरुद्दीन तैयबजी, ये सब जो आपके नरमपंथी के नेता थे। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि कौन सा शास्त्रीय नृत्य जो है नृत्य नाटिका यानी डांस ड्रामा है। तो देखिए ये जो आपका कथकली, इसके अलावा कुचिपुड़ी भी जो आपका डांस ड्रामा है, तो ये आपका ऑप्शन पे जो है वो डिपेंड करता है। तो देखिए कथकली जो ये आपका नृत्य नाटिका है, तो कथकली आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। तो इतने क्वेश्चन जो है आज मुझे बच्चों के द्वारा मिले हैं जो कि हंड्रेड परसेंट रियल और ऑथेंटिक हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इसी तरह जेन्युइन कंटेंट पाने के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.